और खबर मध्य प्रदेश के देपालपुर से है, जहां पर गुरु नानक जी के 553वें प्रकाश पर्व को बड़े ही धूमधाम के साथ मनाया गया है। बता दें कि प्रसिद्ध बाबड़ी साहिबा गुरुद्वारा एवं चरण पादुका गुरुद्वारा साहिब में श्रद्धालुओं का तांता लगा हुआ है, जहां पर दूर दूर से मन्नतधारियों का तांता लगा रहता है। साथ ही गुरुद्वारा में बड़ी तादाद में श्रद्धालुओं ने पहुंचकर मत्था टेका है। उल्लेखनीय है कि गुरु नानक देव जी महाराज बेटवा में 6 माह तक रुके थे, जहां पर उन्होंने शांति का संदेश दिया था। आसपास के क्षेत्र में होने वाली लूटपाट की घटनाओं के आक्रांताओं को शांति का संदेश देकर क्षेत्र में मीठे के पानी की समस्या को देखते हुए खारे पानी को भी मीठा किया है। यहाँ पर दूर दूर से श्रद्धालु हर पूर्णिमा और अमावस्या के अवसर पर दर्शन करने आते हैं।